Content अच्छा है ना तो लोग आपको तीन सेकंड के आपको नब्बे सेकंड के आपको तीन घंटे क्या दस घंटे तक भी देख सकते हैं।
हम्म।
Content is always the king और ड्यूरेशन है उसका pawn, not the P O R N P A W N.
हम्म। हाँ, P A W.
क्या Quality आपका एक पैरामीटर है। कई लोग Quality के चक्कर में इतना एनालिसिस पैरालिसिस में पड़ जाते हैं कि वो कंटेंट रिलीज ही नहीं कर पाते। Even I am I am मैं उसका खुद शिकार। तो देखोगे आप जैसे बहुत सारा कंटेंट आप देखोगे जिसमें ऐसा लिखा होगा, एक बढ़िया सी गाली लिखी होगी और बोला होगा कि ये अपने उस दोस्त को भेजो।
हम्म। दोस्त को भेजो। हम्म।
सो वो वो टेक्निक है। अब आपको पता चला है वो आप उसमें फंस रहे हो। तो मार्केटिंग कंसल्टेंसी की ही अगर बात करें तो करीब 2021 के स्टैटिस्टिक्स है करीब 22.1 बिलियन यूएस डॉलर्स की ये साइज ऑफ इंडस्ट्री है, जो अगर मैं इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करता हूँ तो उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए।
हम्म। एक मिनट। तो सर इतने सारे आइडियाज़ हैं, यू नो, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन है, you know, it's very natural कि कोई भी, अ, मैं भी खुद फंस जाऊंगा एनालिसिस पैरालिसिस में, तो उससे कैसे बच सकते हैं?
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Palak Madhwani और मैं बैठा हूँ मेरे Creative Director mister Partth Pandya के साथ।
हम्म।
एंड, uh, आज हम दोनों बात करने वाले हैं जिसमें पार्थ भी कुछ जवाब देगा, वो मुझसे पूछता है, इस बार मैं भी उससे पूछने वाला हूँ।
हम्म। Sure.
So we are going to talk about a lot of content creation work.
Yes.
So over to you Partth, what do you want to say?
Yes, so
आप अपना भी इंट्रोडक्शन दीजिए, बताइए सबको।
या सो मेरा नाम Partth Pandya है, मैं Creative Director हूँ और जैसे कि सर और मैम का दोनों का कहना है कि digital marketing स्पेस में हम लोग खाना बनाने से लेके खाना परोसने तक का काम करते हैं। तो आज हम लोग खाना बनाने के बारे में बात करने वाले हैं।
बिल्कुल सही बात है, यस
सो अभी सर खाना तो लोग हर तरह का खाते हैं, अलग-अलग खाते हैं, आप मीठा नहीं खाते, आप तीखा भी नहीं खाते, और कुछ लोग हैं जो भद्र अभद्र कुछ भी खाते हैं।
यस हाँ
तो आज थोड़ा अभद्र अनशन कुछ भी खाते हैं।
हाँ यस अंट शंट कुछ भी खाते हैं। हाँ
तो आज जो अनशन अभद्र जिसको हम क्रिंज बोलते हैं, तो पहले cringe content के बारे में थोड़ी बात करते हैं कि you know because it's quite heavy and quite heavily rolling.
हाँ
जब से एक ऐप आई थी चाइना की, तब से उसका थोड़ा ब-, बढ़ ही चुका है।
हाँ हाँ
और यू नो जैसे हमारे पीएम मोदी जी बोलते हैं कि आपदा को अवसर में बदलिए, तो इसको लोगों ने अवसर में बदल भी दिया है।
यस एब्सोल्युटली, हाँ बिल्कुल वो सही बात है एकदम।
तो can you please talk about it and guide us, guide people like me who don't believe in cringe content.
cringe content का आप आपका अभी आपका कौन सा लेटेस्ट ऑब्जर्वेशन है cringe content के ऊपर?
सर काफ़ी सारे रील्स है आ रही है अभी तो। वो एक, अ, अभी ये धर्मा ने कुछ किया हुआ था, वो Ammy Virk and Vicky Kaushal were there, और वो ऑब्वियसली दे रिक्रिएटेड it.
हाँ, बैड न्यूज़। हाँ यस हाँ हाँ Right.
मैं कभी नहीं करता, <laughs> मेरे में वैसे गट्स नहीं है, but people are doing it. And, hmm,
so अगर आपको cringe content सीखना है तो आपको विकी विकी कौशल सर को फॉलो करना पड़ेगा।
hmm, <laughs>
बहुत ही बढ़िया cringe content क्रिएट करते हैं और उन्होंने उसको एक होता है ना कि cringe content जो बना रहे थे उनको एम्पलीफाई कर दिया।
यस,
एक्चुअल वर्ड क्या है उसको क्या कर दिया, एस्पिरेशनल कर दिया।
हम्म।
क्या कर दिया? बूस्ट नहीं, मतलब होता है ना कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस होती है कि अगर कोई सेलिब्रिटी कर देता है, जैसे फॉर एग्जांपल एनवायरनमेंट डे पे पेड़ लगाने चाहिए, अगर वही मोदी जी कर देते या स्वच्छता अभियान के लिए मोदी जी ने जैसे
हम्म। हम्म।
झाड़ू लगाई थी और जैसे करोड़ों लोगों को आ, क्या बोलते हैं इंस्पायर किया था स्वच्छता के लिए, ऐसे श्री विकी कौशल जी ने cringe content बनाने के लिए करोड़ों कंटेंट क्रिएटर्स को इंस्पायर कर दिया है।
हाँ। हम्म। इंस्पायर किया था। हम्म। हाँ।
So kudos to his skills and kudos to his boldness which I I am a fan of.
hmm. Yes.
भले वो जो भी कंटेंट बनाया उन्होंने, बट वो उसके लिए एक अपने आप में यस वो चाहिए, एक एक स्किल चाहिए, गट्स चाहिए करने के लिए।
Hmm. Hmm. Should have it, yeah. Hmm. होना चाहिए। हम्म। So how much is it viable in our space, digital marketing space?
<laughs> Cringe सो एक एक चीज़ क्लियर है कि यू नो आप अगर आप एक बिजनेस है और आपका बिजनेस किस तरह के लोगों को आप आपके टारगेट ऑडियंस कौन सी है उसके बेसिस पे you know you can take a call whether cringe is good for you और नॉट.
Hmm. Hmm. Okay.
तो ज़्यादा कंज्यूमर फेसिंग ब्रांड्स हैं जो मास कंज्यूमर्स या मास मार्केटिंग करती हैं, यानी जो ए टी एल इम्पैक्ट होता है, A T L above the line और B T L below the line.
Hmm. Hmm. Hmm.
So जो ए टी एल है,
Hmm.
A T L above the line approach जो होती है उसमें आप मासेस को रीच करना चाहते हैं, उसमें आपका टारगेट ऑडियंस स्पेसिफाइड नीश नहीं होता है, तब आप क्रिंज वाली अप्रोच से you know you can try.
हाँ। हम्म। हम्म।
और but you need to be very good at cringe, you know कई बार क्रिंज बनाते हैं पर वो वैसा वाला क्रिंज का इम्पैक्ट नहीं भी आता है।
हम्म। हाँ।
So how can you be good at cringe?
Hmm.
I would recommend by trying different genres of cringe.
Hmm.
So that's how it is.
You have to deep dive into it.
हाँ, आपको अलग अलग ट्राई करना पड़ेगा एंड उसमें से कौन सा वाला क्रिंज आपके लिए वर्क कर जा रहा है आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
Hmm. Hmm. I might not be a fan of it, लेकिन इतना तो है सर कि हुक तो कर लेता है।
हाँ,
So now moving on, hooks क्या होते हैं digital marketing में? Can you please elaborate on that?
yes Yes, hook कर लेता है। हुक यानी अगर आप, I am not promoting fishing, but अगर आप एक मछली को पकड़ना चाहते हैं uh, समुंदर में से, तो आप फिशिंग करते हैं तो आप अपना हुक डालते हैं और उसमें हुक पे आप अपना कुछ एक खाना डाल देते हैं ताकि जब वो फिश उसको खाने आती है और आप उसको हुक कर लेते हैं and then you catch her and bring her out.
Hmm. Hmm. हाँ। hmm. हाँ।
तो <clears throat> उस तरह से हुक को वहाँ से समझने की कोशिश करिए कि आप कुछ ऐसा पेश करिए जिससे आपका ऑडियंस उस आपके हुक में फंस जाए एंड देन आप उसको अपने तरफ खींच लीजिए।
एंगेज हो जाए। हम्म। हम्म। हाँ।
सो, उसी तरह से आपको अपना कंटेंट स्टार्ट करना पड़ेगा।
हम्म।
पहले तीन सेकंड में अगर आपने ऐसा कुछ पेश कर दिया जिसको देख के आपका ऑडियंस उसमें रहना चाहता है तो वो आगे आपका कंटेंट देखने आ जाएगा।
हम्म। ओके।
पहली तीन सेकंड में अगर आपने कुछ ऐसा दे दिया कि उसको वो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाए तो वो खींचा चला जाएगा।
सर तो पर अगर तीन सेकंड में मैंने किसी को हुक कर लिया तो अभी उसको कितने ड्यूरेशन के लिए मैं हुक कर सकता हूँ, वो भी तो एक पैरामीटर है ना।
हम्म,
फिर तो अ, फिर बात वही हो गई कि आपकी रील पंद्रह सेकंड में ख़त्म कर दो।
हाँ।
सो इज इट नेसेसरी कि पंद्रह सेकंड में ख़त्म करनी चाहिए या फिर?
सो सो यहाँ पे बात है, see content is the king but duration is the pawn.
hmm.
तो ये इसका मीनिंग क्या होता है कि अगर आपका कंटेंट अच्छा है ना तो लोग आपको तीन सेकंड के आपको नब्बे सेकंड के आपको तीन घंटे क्या दस घंटे तक भी देख सकते हैं।
हम्म।
आज वेब सीरीज दस घंटे की होती है, बिंज वॉच करते हैं लोग, तीन घंटे की फिल्म भी देखने जाते हैं लोग, लोग नब्बे सेकंड की रील्स भी देखते हैं, पॉडकास्ट एपिसोड एक घंटे के देखते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
So content is always the king और ड्यूरेशन है उसका pawn, not the P O R N, P A W N.
हम्म। हाँ। हाँ, P A W N.
So ये भी थोड़ा क्रिंज था, ठीक है। सो वी कैन, सो जब आपका कंटेंट अच्छा होगा ना तो आप वो लंबा होगा तो भी लोग देखेंगे।
हम्म।
बट अगेन हम रील्स की दुनिया में अगर हैं तो रील्स की ओवरऑल ड्यूरेशन की कैपेसिटी है वन सेकेंड से लेकर नाइन्टी सेकेंड।
हम्म। हम्म।
तो आज वन सेकेंड की भी रील्स आ गई है, अभी रिसेंटली वन सेकेंड रील का ट्रेंड आया था तो उस पर इट गॉट वायरल.
हाँ, ट्रेंड चल रहा है। हम्म। हाँ।
तो वन सेकेंड से लेकर नाइन्टी सेकेंड में आप अपने कंटेंट को कैसे बनाते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है।
हम्म।
बट मैं Hook Strategy को ऐसे बताता हूँ कि अगर पहली तीन सेकंड में आप कुछ अच्छा करते हैं तो पंद्रह सेकंड, तीस सेकंड, साठ सेकंड, नब्बे सेकंड तक भी लोग देखने के लिए रुक सकते हैं, पर आपको बार बार हुक देना पड़ेगा उसमें।
ओके। हम्म। ओके। हम्म।
सो, आपने तीन सेकंड में हुक किया उनको, फिर थोड़ा वापस आगे बढ़ के वापस एक हुक डालिए।
ओके। हम्म। हम्म।
So that's how you keep on building, you know, it's it's like a up and down, up and down, एक रोलर कोस्टर दीजिए अपने कंटेंट में।
ओके।
थोड़ा ऊपर गया कभी नीचे आया, ऊपर गया नीचे गया। सो टोनैलिटी में दे सकते हो आप।
हम्म। ओके, सो जैसे फिल्म मेकिंग में हम बोलते हैं कि you know there are three phases of a film, कि starting, mid point and conclusion. तो यू आर सजेस्टिंग कि अगर रील को भी हम उस तरीके से बाइफर्केट करें तो हर एक पॉइंट पे you have to you know give some hook.
Yes. yes, give them a twist. ये बहुत ट्विस्ट से भरी फिल्म थी, ना, ऑफन रिव्यूज पढ़ते हैं, हर ट्विस्ट पे ट्विस्ट।
Yes. हम्म। हम्म।
अब्बास मस्तान की तरह फिल्म बनाओ, रील बनाओ।
ओके, हाँ।
हाँ, choose the good films of Abbas Mustan.
<laughs> Okay, so that is so हाँ, सो इसी के आगे अगर हम लोग बढ़े सर, तो इसमें फिर Quality, जैसे आपने बोला कि मल्टीपल चीज़ें बनानी चाहिए, मल्टीपल चीज़ें ट्राई करनी चाहिए, तो फिर सर उसमें फिर Quality अगर आपकी यू नो क्या बोल सकते हैं, if what if quality becomes your क्या बोल सकते हैं लिमिटेशन, अगर Quality एक लिमिटेशन हो गई या कि quantity पे जा रहे हो Quality लिमिट हो गई तो फिर?
सो quantity, quality, cringe, ये सबको एक साथ नहीं कर पाएंगे।
ओके।
सो अगर आप, because you are in the you know phase of social media, अभी अपन एज ऑफ सोशल मीडिया है जहाँ पे आप सोशल मीडिया पे बहुत सारा कंटेंट देखते हैं और डालते हैं, बनाते हैं, तो quantity तो रहेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप उसमें क्या Quality आपका एक पैरामीटर है। कई लोग Quality के चक्कर में इतना एनालिसिस पैरालिसिस में पड़ जाते हैं कि वो कंटेंट रिलीज ही नहीं कर पाते।
हम्म।
इवन I am I am मैं उसका खुद शिकार हूँ।
हम्म।
मैं खुद इतना Quality कॉन्शियस रहने की ट्राई करता हूँ कि यार ऐसा तामझाम करेंगे, ये सब सेटअप जो बनाया अभी अपन ने पॉडकास्ट के लिए सब करेंगे और फिर ही कंटेंट डालेंगे, तो उस चक्कर में मेरा भी रेगुलर कंटेंट नहीं बना पाता हूँ मैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
So but I am trying my best. जैसे अब हम थोड़ा सा इस चीज़ को You know I am getting relaxed on that part जब से मैंने विकी कौशल को देखा है तो you know the way he is you know gone out and made content तो ही इज़ इंस्पायर्ड अस कि आप थोड़ा सा यार छोड़ो यार इतना करो फ्रीली जितना कंटेंट बनता है।
हाँ। <laughs> हाँ। हाँ। हाँ, हृदय परिवर्तन। हाँ।
इनफैक्ट मेटा और गूगल वाले तो so these guys I met them at certain event और उनका ऐसा कहना है कि आप you know C जी आई बनाने की क्या ज़रूरत है या वी एफ एक्स करने की क्या ज़रूरत है, आप, आप मोबाइल से कंटेंट बनाओ और ऐड चलाओ। तो उनको क्या है, उनको तो अपनी एड्स में ज़्यादा, अगर आप ज़्यादा content creation में पैसा डालोगे बनाने में तो आपका एड स्पेंड में <laughs> शेयर कम जाएगा।
हम्म। हाँ।
उनको तो आपको एड स्पेंड में ज़्यादा पैसा खर्च करवाना है।
हाँ, ट्रू।
हालांकि वो गलत सजेशन नहीं दे रहे हैं, कई बार फास्ट कंटेंट में भी अच्छा रिजल्ट आ रहा है, बट ये कहना कि सिर्फ you know mobile से फटफट फट वीडियो बना लो और ऐड चला दो, यही एक राइट तरीका है, तो ऐसा भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ।
You have to try A B testing. आप टेस्ट करिए कि कौन सा कंटेंट आपके लिए अच्छा चल रहा है, तो आप अच्छी क्वालिटी का कंटेंट भी फास्ट बना सकते हैं।
हम्म। ओके। हम्म।
So we have that kind of techniques implemented in MonkeyAdsAndStudios, जिसमें हम फास्ट मूविंग कंटेंट बनाते हैं और उसका फास्ट टर्न अराउंड भी दे सकते हैं, जिससे आपको ज़्यादा कंटेंट पीसेस ट्राई करने को मिलेंगे और उसमें से फाइनल जो आपको पसंद आ रहा है उसको उसको स्केल कर सकते हैं।
हम्म। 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 सर तो फिर क्या ए बी टेस्टिंग ही एक अ, तरीका है? जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि आज इंस्टाग्राम पे there is a lot of content, मतलब you can you can just scroll and it's never ending, it's unending, चलता ही रहेगा।
Yes yes.
तो अभी how do I identify if I am a business owner कि मेरे लिए क्रिंज अच्छा है, वी एफ एक्स अच्छा है, सी जी आई अच्छा है, या फिर अ, मतलब how do I identify that?
So आपको एक सर्टन बजट आपका आइडेंटिफाई करना है कि मैं एक इतना बजट लूँगा और फिर वो बजट के हिसाब से आप कंटेंट पीसेस या टाइप ऑफ कंटेंट बनाने का बजट आइडेंटिफाई करिए, जो भी कंटेंट क्रिएटर्स के साथ आप कोलैबोरेट कर रहे हैं, और फिर उसमें से कुछ सेट ऑफ कंटेंट्स को ट्राई करिए और उस पर फिर आप देन डिसाइड करिए कौन सा कंटेंट आपके लिए अच्छा परफॉर्म कर रहा है।
हम्म। ओके। ओके। हम्म।
अब इसके कई तरीके होते हैं, you know practically you know आप कर सको ऐसे ही सजेशंस दूंगा मैं। सो, मैंने मेरे कुछ क्लाइंट्स को देखा है जिनको हम अपना कंटेंट हम बेचते थे तो वो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी दिखाते थे, उस पर से फीडबैक लेते थे एंड फिर उसके बाद डिसीजन लेके आगे बढ़ते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये करने में भी सावधान होना है कि फिर हर पीस ऑफ कंटेंट के लिए आप इतना करने जाओगे तो फिर आपका फास्ट टर्न अराउंड नहीं आएगा।
नहीं हो पाएगा। हम्म।
तो जैसे क्रिटिकल कोई चीज़ है, जैसे अब लोगो है फॉर एग्जांपल, तो हमने जब मंकी का लोगो क्रिएट किया था तो मैंने उसको अपने फैमिली में भेजा था और मेरे कुछ इंपॉर्टेंट क्लाइंट्स हैं उनको भेजा था, और तीन ऑप्शंस जो बने थे उसमें से मेरे को जो सिलेक्ट करना था वो मैंने सबका रिव्यू लिया और जो मुझे फिर फाइनली पसंद हुआ, जो अब आप सब लोग देखते हैं, वो लोगो हमने सिलेक्ट किया।
हम्म। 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 हाँ।
तो ये एक तरीका था सिलेक्शन करने का।
ओके।
अब मैं अपनी हर वीडियो अगर अपने क्लाइंट्स को और फैमिली को भेजूंगा, उनका ओपिनियन लूंगा, फिर उनके बाद उसको चेंज करूंगा, फिर डालूंगा, तो वो भी नहीं चलने वाला है।
हाँ।
तो depending on what stage, on what criticality of that content is going to be, उसके बेसिस पे आप डिसाइड करिए।
hmm. ओके।
अब इंस्टाग्राम पे आप कंटेंट डालने वाले हैं, अगर आपने अपने हिसाब से डाल दिया, कहीं अभी कहीं कहीं मैंने बिजनेस ओनर्स को देखा है, they they don't have this kind of worry कि यार एकदम बेस्ट कंटेंट बनेगा उसके बाद ही मैं डालूंगा।
हम्म। हम्म।
दे आर लाइक कि यार एक काम करो, ये सारा पीस ऑफ कंटेंट है, इसको अपन डालते हैं, इसमें से जो अच्छा चलता है उसको यूज़ करते हैं।
हम्म।
कई बार मैंने ऐसा भी देखा है कि कुछ कंटेंट डाल दिया उन्होंने, उसमें से जो अच्छा चला उसको रखा और जो नहीं अच्छा था उसको उन्होंने आर्काइव कर दिया।
हम्म।
तो ये अप्रोच से आप क्विक डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं और आप टाइम वैल्यू ऑफ मनी को बचा सकते
हम्म। ठीक है सर, तो अभी इतने कंटेंट्स तो चलो बन चुके हैं, आपने बोला कि ये टेस्ट कर सकते हैं, ये भी टेस्टिंग कर सकते हैं, इतने बना सकते हैं, लेकिन उसका वैलिडेशन कैसे होगा कि हाँ मुझे ये जो कंटेंट बनाया हुआ है दिस इज़ वर्किंग, ये वैलिडेशन कैसे होगा?
हैं। राइट। सो इसके लिए आपको अपने जो आ, से एक अपन एक प्लेटफॉर्म को लेके चलते हैं, इंस्टाग्राम सबसे ज़्यादा अभी डिस्कशन में है, तो अपन इंस्टाग्राम को फोकस करके डिस्कशन करते हैं।
हम्म।
तो इंस्टाग्राम के अंदर कई सारे स्टैटिस्टिक्स और मैट्रिक्स है जो आप देख सकते हो, तो उसके बेसिस पे आप वैलिडेट कर सकते हो कि आपका कौन सा टाइप ऑफ कंटेंट या कौन सा वीडियो अच्छा चल रहा है।
हम्म। हम्म। ओके।
तो उसमें आप देखिए अभी you know shares to the engagement ratio, shares to engagement ratio जो है उसके ऊपर काफ़ी बात हो रही है।
हम्म।
इंस्टाग्राम के सीईओ ने भी अभी ये रिकमेंड किया था कि शेयर्स टू एंगेजमेंट रेशियो को वो लोग कंसिडर करते हैं to make your reel shown, हाँ viral, to show more people.
हम्म। Viral. hmm.
तो इसका इसका अर्थ क्या होता है, शेयर बटन जो है ना वो दबाए ऐसा कंटेंट बनाना होगा।
हम्म। ओके।
तो जितना अपन वैसा ऐसा कंटेंट क्रिएट करें जिससे आपका व्यूअर जो है वो शेयर बटन दबाने के लिए इंस्पायर हो जाए, वो आपके लिए अच्छा है।
हम्म। ओके।
तो देखोगे आप जैसे बहुत सारा कंटेंट आप देखोगे जिसमें ऐसा लिखा होगा, एक बढ़िया सी गाली लिखी होगी और बोला होगा कि ये अपने उस दोस्त को भेजो।
हम्म। दोस्त को भेजो। हम्म।
सो वो वो टेक्निक है। अब आपको पता चला है वो आप उसमें फंस रहे हो, आप दबा रहे हो शेयर बटन और उसको वायरल कर रहे हो।
हाँ। हाँ।
तो ऐसा है। आप देखोगे, आप अगर ऑब्जर्व करोगे, आप ये वीडियो देखने के बाद आप ये वापस ऑब्जर्व करना, कई ऐसे वीडियोज़ हैं जिस पे आप देखोगे लाइक्स से ज़्यादा शेयर्स है।
शेयर्स है। हम्म।
तो ये ट्रेंड जो है ये अब रिसेंटली और बढ़ रहा है क्योंकि शेयर्स, शेयर ऑप्टिमाइजेशन है, ये शेयर फोकस्ड है।
हम्म। फोकस। हम्म। हम्म।
आपका कंटेंट ऐसा बना है कि शेयर बटन दबे। तो अब आपको अपना वैलिडेशन करना है तो शेयर बटन ज़्यादा किस पे दब रहा है इसको आप फोकस करिए, लाइक्स किस पे आ रहे हैं, कमेंट्स किस पे आ रहे हैं, फॉलोअर्स किससे बढ़ रहे हैं, ये सब चीज़ों को आप देखिए, कौन सा वीडियो ज़्यादा लोग देख रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब ये ज़्यादा वीडियो देखने वाला मैट्रिक जो है वो पहले डायरेक्टली इंस्टाग्राम प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे आप देख पाते थे, अब आप वो एड्स में ही देख पाते हैं।
हम्म। हाँ।
So maybe they might come back again with that metric और नॉट, बट अभी रिसेंटली मैंने देखा था तब नहीं था, they might come back up with it.
हम्म।
Otherwise you can see कि आपका वीडियो अच्छा कैसे चला वो आपको पता चलेगा लाइक से, कमेंट्स से, शेयर्स से, इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स बढ़ने से, इंस्टाग्राम पे उस वीडियो से मैसेजेस आने से, ये सब आपके वैलिडेशन पॉइंट हो सकते हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
और उस वीडियो में जो कंटेंट है वो कंटेंट की बात जब आपके साथ कोई करता है, जैसे कई मैंने वीडियोस मेरे ऐसे हैं जो इंस्टाग्राम पे अपन ने डाले हैं, उस वीडियो में मैंने जो बात कही होती वो अपने प्रॉस्पेक्ट्स जब मुझसे मिलते हैं या मेरे नेटवर्क में लोग जब मुझसे मिलते हैं उस वीडियो को रेफरेंस करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे हमारा twenty one by seventy two का सी जी आई का ऐड जो था अपना, गाड़ी बुला रही वाला, जिसमें अपन ने कार को अपने you know Piplod से लेके अवध, हाँ अवध पर तक पहुंचाया था, तो वो वो कंटेंट को रेफरेंस किया था लोगों ने।
हाँ। हाँ। हाँ, we are mall के सामने से चलाया। हाँ।
अब अब हो सकता है कि उस पर्टिकुलर वीडियो पे लाइक कमेंट शेयर कितने आए वो एक अपनी जगह पे है, पर इस तरह से अगर आपको फिजिकल वर्ल्ड में उसकी रेफरेंसिंग हो रही है तो उसका इम्पैक्ट बहुत स्ट्रांग हो गया है, नहीं तो इसको भी आप कंसिडर कर सकते हो, राइट।
हम्म। ट्रू। हम्म।
उसी तरह से अभी रिसेंट एक कैंपेन था जिसमें हमने अमरूद का ट्रैफिक सिग्नल, अमरूद के लिए हमने ट्रैफिक सिग्नल पे first ever live traffic signal shoot, जिसमें एक ब्राइडल वेयर में दुल्हन सज धज के ट्रैफिक कंट्रोल कर रही है।
हाँ। हम्म। हाँ।
सो, जब ये कंटेंट जब डला तो ना, उसके लिए भी लोगों ने डायरेक्टली बात करी उस कंटेंट को रेफरेंस करते हुए।
हम्म। हम्म।
इतना ही नहीं, जब उसका शूट हो रहा था तब एक एक दो वेल विशर ऐसे थे जिन्होंने मेरे फैमिली में फ़ोन कर दिया कि भाई पलक भाई पुलिस कमिश्नर ऑफिस के बाहर पूरी टीम के साथ क्यों खड़े हैं, क्या हुआ, कोई टेंशन तो नहीं है ना।
हाँ। हाँ।
सो, उतना ज़्यादा उस बात का या उस चीज़ का you know focus हुआ।
हाँ।
तो जब इस तरह का पोजिशनिंग आपके कंज्यूमर के माइंड में या आपके ऑडियंस के माइंड में आप क्रिएट कर पाते हैं तो उस कंटेंट को आप ज़्यादा करिए, उस तरह के कंटेंट को, उस तरह की स्टाइल ऑफ कंटेंट को आप ज़्यादा बनाइए।
हम्म। हाँ। सर तो अभी किसी कंटेंट में लाइक ज़्यादा आ रहे हैं, किसी में शेयर ज़्यादा आ रहे हैं, किसी में कमेंट ज़्यादा आ रहे हैं, सब में अलग अलग हो सकता है। Is there a strategy that I can follow?
So so, आपको अपना ऑब्जेक्टिव समझना है। अगर आपका ऑब्जेक्टिव है कि मुझे फॉलोअर्स ग्रो करने हैं तो आपको वैसा कंटेंट समझ के बनाना है जिससे आपके फॉलोअर्स ग्रो।
हम्म। हम्म।
अब एज I said funnel होता है, जैसे इसमें भी एक फनल बनेगा।
हम्म। हम्म।
फॉलोअर ग्रो करवाने के लिए आपको ऐसा कंटेंट बनाना पड़ेगा जिसके सबसे पहला स्टेप, मतलब अगर उसको मैं फनल को फॉलोअर को नीचे लास्ट स्टेप है तो ऊपर का स्टेप जो है वो मेरा व्यूज़ है। तो सबसे ज़्यादा पहले व्यूज़ आने चाहिए, व्यूज़ के बाद मुझे फिर लाइक्स मिलने चाहिए, कमेंट्स मिलने चाहिए, शेयर्स मिलने चाहिए।
हाँ। हम्म।
ये तीनों को आप सेम स्टेप पे भी रख सकते हो, बट अगर डिफिकल्टी के पर्सपेक्टिव से इसको देखा जाए तो व्यूज़ आना सबसे ईजी स्टेप है।
हम्म। हम्म। ईजी है। हम्म।
सेकेंड स्टेप है लाइक आना, वो भी ईजी है, रिलेटिवली ईजी है यानी।
हाँ। हम्म। यस।
फिर उसके बाद जो है वो कमेंट्स को खींचना है, और फिर सबसे डिफिकल्ट जो है वो शेयर को खींचना है।
हाँ, दैट इज़ डिफिकल्ट. Share. Hmm.
तो अगर जो सबसे डिफिकल्ट है वो स्टेज तक आप पहुंचते हो तो there is a higher chance कि आपके फॉलोअर्स भी बढ़ सकते हैं उससे। तो ये तीनों चारों चीज़ों का इंपॉर्टेंस है।
Okay.
आप ऐसा उस पर यानी उस स्ट्रैटेजी को आपको ऐसा देख के चलना पड़ेगा कि आपको शेयर्स तक और फॉलोअर्स तक ले जा सके ऐसा कंटेंट बनाना पड़ेगा।
ओके.
अब इसके लिए आपको बहुत सारे ट्राई करने पड़ेंगे, तो उसके लिए देर इज़ अ स्ट्रैटेजी, उसको हम बोलते हैं कंटेंट बकेट्स।
हाँ। ओके।
अब जब आपको you know पहले के टाइम पे आप पानी भर के रखते थे, you know आप बकेट्स में जब भी पानी आता था एक टाइम पे तो आप बकेट्स भरते थे और उसको आप स्टोर करते थे, और जब भी आपको रूटीन डे में जब भी पानी की ज़रूरत होती थी आप वो बकेट्स में से पानी यूज़ करते थे।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो वैसे ही आपको कंटेंट बकेट्स आइडियाज़ से भर के रेडी रखने पड़ेंगे।
ओके। हम्म।
तो आपके पास आइडियाज़ आते हैं बहुत सारे, तो उसके लिए आप बकेट्स बना के रखिए। भाई एक आइडिया है जिसमें मैं पॉडकास्ट की तरह करना चाहता हूँ तो उसको भर दिया।
हाँ।
एक आइडिया ऐसा है जिसमें मैं अपना एक C G I kind of buckets हो सकते हैं।
CGI या something. Hmm. Hmm.
कुछ ऐसे मतलब C G I V F X and all these are advanced content creation techniques जो मीडियम लार्ज एंटरप्राइजेस के लिए अच्छी है।
Yes. Hmm.
बट uh, जो स्मॉल बिजनेस ओनर्स हैं अगर उनको भी सी जी आई करना है तो it's completely fine but अगर आप as a small business owner हैं तो आप uh, जो ईजिली एग्जीक्यूट, हालांकि पॉडकास्ट भी एक expensive affair of content creation होता है, बट आप मोबाइल से भी क्रिएट कर सकते हैं या एक सिनेमाटोग्राफर या एक वीडियोग्राफर को बुला के भी आप कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं।
Hmm. Hmm. Hmm.
तो आप वो सारे बहुत सारे बकेट्स बना सकते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल्स अगर हम बकेट के दें तो you know एक फनल पिच होती है, you know you give a pitch, आप अपने प्रोडक्ट के बारे में बोलिए और यू नो सर्विस के बारे में बोलिए एंड दैट्स योर पिच.
Hmm. Hmm. Yes. Hmm. हाँ. हम्म.
तो इसको मैं फनल पिच या सेल्स पिच कह सकते हैं अपन।
हम्म.
सक्सेस स्टोरीज हो सकती है।
हाँ.
आप अपना एज एज अ ओनर या तो आप वीडियो में बोलते हुए दिख रहे हैं, ऐसा एक तरीका हो सकता है, या आप अपने वीडियो में दिखा रहे हैं कि आपका वेयर हाउस है, उसमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स का डिस्पैच हो रहा है, तो ये सक्सेस स्टोरी है।
हम्म. हम्म.
तो इसके बारे में पीछे एक वॉइस ओवर डाल दिया आपने, तो ऐसा एक बकेट बना सकते हैं आप।
हाँ.
फिर एक बकेट हो सकता है जिसमें आप अपने you know slide show या एक you know carousel kind of video बना रहे हैं जिसमें आप अपने अलग अलग प्रोडक्ट्स को दिखा रहे हैं, या एक आप आउटडोर लोकेशन पे जाके शूट कर रहे हैं, मतलब depending on your you know budgets and your product आप अलग अलग कैटेगरी ऑफ कंटेंट बकेट्स बना सकते हैं।
हम्म. शूट कर। हाँ. हम्म.
Success stories, testimonials, Testimonials अपने कस्टमर से आपने पूछा कि कैसा उनका एक्सपीरियंस था आपके प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में, वो एक पूरा कंटेंट बकेट बन सकता है, which is good for your bottom of the funnel.
okay. हम्म. Okay. हम्म.
इस पे आप इस अब जैसे इस पे अगर आपको वैलिडेशन करना है तो टेस्टिमोनियल का वैलिडेशन लाइक और फॉलोअर या कमेंट से नहीं कर पाएगा, वो आपका conversion into purchase paying customers पे होगा।
नहीं होगा। हम्म. ओके.
तो आपका टेस्टिमोनियल का जो वीडियो है वो इतना वायरल नहीं जाएगा या इतना उस पर लाइक कमेंट शेयर भी नहीं आएंगे, बट वो आपको बिजनेस लाने में हेल्प करेगा।
हम्म. हम्म.
तो ये भी समझना ज़रूरी है साथ में।
Okay. So everything is interlinked.
Yes exactly. सो इस तरह से आप बकेट्स बना सकते हैं, बहुत सारे बकेट्स बना के आप कंटेंट आइडियाज़ को स्टोर कर सकते हैं।
Buckets बना सकते हैं। हम्म. हम्म.
और और कुछ एग्जाम्पल्स है, पॉडकास्ट है, day in the life of, आप अपने दिन पूरा दिनचर्या दिखा सकते हैं, रिलेटेबल कंटेंट है, यस यस, इमोशनल कंटेंट बना सकते हैं, फनी कंटेंट बना सकते हैं, Cringe content बना सकते हैं, Hook Strategy वाला कंटेंट बना सकते हैं, हाइपरबोल कंटेंट बना सकते हैं।
hmm. रिलेटेबल कंटेंट अगर हाँ, इमोशनल कंटेंट बना सकते हो ब्रांड से। हाँ। हम्म. हम्म. हम्म। तो यू आर सेइंग उस सब के पहले से बकेट्स बना के रखो और फिर उस हिसाब से।
हाँ, मतलब जब भी आपको आइडिया आया, कहीं पे ऑब्जर्व किया, आप अपना एक बकेट बना लो, अब मतलब एक एक स्पेस बना लो जहाँ पे आप वो रिकॉर्ड कर रहे हो।
हाँ। हम्म।
फिर आप जब भी कंटेंट क्रिएशन पे जाने वाले हो तब वो बकेट्स को देख लो, कौन से बकेट्स आपको लग रहे हैं एग्जीक्यूट करने लिए, उसका प्लान बना लो और फिर उसको एग्जीक्यूट कर दो।
हाँ। हम्म। हाँ। और टाइम के हिसाब से यू कैन ऑल्सो इंटरचेंज के इस टाइम पे ये चल रहा है तो ये बकेट ऑलरेडी रेडी है तो अभी इसमें से ये कंटेंट निकालो।
हाँ, यस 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 यस।
ओके, या so that is a good strategy. Okay, तो सर इतने सारे आइडियाज़ हैं, यू नो, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन है, you know, it's very natural कि कोई भी, मैं भी खुद फंस जाऊंगा एनालिसिस पैरालिसिस में, तो उससे कैसे बच सकते हैं?
यस यार, ये ये बहुत सही बात कही आपने। एनालिसिस पैरालिसिस, इंफॉर्मेशन ओवरलोड के ज़माने में एनालिसिस पैरालिसिस होना is something which is a common problem जो बहुत सारे बिजनेस ओनर्स फेस करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसके लिए इट इज़ एडवाइस्ड कि आप एक कंसल्टेंट को ऑनबोर्ड करिए।
Okay.
So having a consultant is a very important thing.
हम्म।
अगर मैं आपको बताऊं तो मार्केटिंग कंसल्टेंसी की ही अगर बात करें तो करीब 2021 के स्टैटिस्टिक्स है, करीब 22.1 बिलियन यूएस डॉलर्स की ये साइज़ ऑफ इंडस्ट्री है, जो अगर मैं इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करता हूँ तो उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए होता है।
हम्म। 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 Big number.
और जो 2021 इकतीस तक it would go around to become around सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए की ये यू नो सर्विस बन जाएगी ग्लोबली।
Industry. हम्म।
तो मार्केटिंग कंसल्टेंसी की बात करो, ओवरऑल बिजनेस कंसल्टेंसी की बात नहीं करो तो बहुत ज़्यादा बड़ी है।
हम्म।
सिर्फ मार्केटिंग कंसल्टेंसी है जिसमें you know it it covers your entire marketing ideation से लेके content creation से लेके परफॉर्मेंस मार्केटिंग की सर्विस देना और बाकी बहुत कुछ लोगो डिज़ाइनिंग से लेके ब्रोशर डिज़ाइन करना, एग्जीबिशन करना, ये सब कुछ करने के लिए जो कंसल्टेंसी सर्विस प्रोवाइड की जाती है
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। उसी की बात कर रहे हो।
उसकी बात कर रहा हूँ।
28,000 करोड़।
Yes, so so why I am stating this is so because there is so much of information, there is so much of information for a business owner to take and then take a decision and then take a step further to grow his business by using the power of marketing.
hmm. hmm. हाँ। Hmm.
It is very important that they hire a consultant who is an experienced person in that domain so that that person can help him to take the right decision.
hmm. hmm. Okay sir, तो प्लीज़ टेल अस के कंसल्टेंट जो डिसीजन लेते हैं अ, एक बिजनेस को लेके, तो वो कैसे राइट होते हैं? मतलब what do they do, what do they do?
So consultants या कोई भी एक digital marketing कंसल्टेंसी जब वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो ideally what we do as an we are also digital marketing consultants, तो हम कुछ सर्टन एस्टैब्लिश्ड प्रोसेसेस को फॉलो करते हैं।
hmm. हम्म।
जैसे बिकॉज से फॉर एग्जांपल आपको घूमने जाना है, आपको दुनिया में घूमने जाना है तो मतलब हज़ारों जगह हैं भारत में, और अगर विश्व की बात करें तो इतनी सारी जगह, अब कहाँ जाएं, तो ये डिसीजन लेने में भी कंफ्यूजन होता है।
हम्म। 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 हाँ।
That's why you know the more information you have the more difficult it becomes to make a decision.
hmm. True, very true.
तो उसी तरह से जब हम एज ए कंसल्टेंट मार्केटिंग में देखते हैं तो बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे मेथड्स हैं, तो उसमें से कौन सा मेथड हमें अप्लाई करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब जो एग्जाम्पल मैंने घूमने का दिया, तो घूमने की बहुत सारी जगह है, उसमें से कोई जगह बुरी है या अच्छी है ऐसा ओपिनियन नहीं बनता है, राइट।
हम्म। हम्म।
तो उसी तरह से मार्केटिंग की बहुत सारी टेक्निक्स है।
हम्म।
कुछ टेक्निक्स ऐसी है जो किसी ब्रांड के लिए वर्क कर रही है, कुछ टेक्निक्स ऐसी है जो किसी ब्रांड के लिए नहीं वर्क कर रही है, और कुछ टेक्निक्स ऐसी है जो किसी इंडस्ट्री के लिए वर्क कर रही है, तो किसी दूसरे डोमेन के लिए वो वर्क नहीं कर रही है।
नहीं। हम्म। हम्म।
तो इसलिए what we do as a consultant is that we do research.
हाँ।
हम एक रिसर्च की प्रोसेस को फॉलो करते हैं जिसमें कॉम्पिटिटर एनालिसिस होती है, जिसमें इंडस्ट्री रिसर्च होती है, उसके बेसिस पे एक सर्टन ऑब्जर्वेशंस को नोट डाउन किया जाता है और फिर उसके ऊपर ब्रेनस्टॉर्म किया जाता है with the business owners and the decision makers of the marketing team, and then एक अपनी खुद की एक स्ट्रैटेजी को क्रिएट किया जाता है जिसको इम्प्लीमेंट करके रिजल्ट्स लाए जाते हैं।
हम्म। यस। हम्म हम्म hmm yes. हम्म हाँ।
अब यहाँ पे ऐसा कहना कि नहीं, जो कंसल्टेंट्स आपको मेथड या एक प्रोसेस बताएंगे वो, वो बस परफेक्ट है, वैसे ही होता है, ऐसा नहीं है।
हाँ।
बट इट विल एक, एक जीरो डाउन करने में आपको हेल्प करेगा।
हम्म
You know, we can bring down to a certain smaller piece of information, pieces of information, जिसमें से आप एक या दो या तीन सिलेक्ट करके आगे बढ़ सकते हैं।
हम्म हाँ। हाँ।
अब यहाँ पे आपकी खुद की, uh, uh, you know agility पे है, आपकी खुद की कॉन्फिडेंस लेवल पे है कि हाँ ये मैं let me go ahead and take a decision and then try it out.
हम्म hmm true.
So that's why consultants का आपके साथ होना will always help you to make the right decision and help you to avoid analysis paralysis.
Hmm true. So if I have to summarize it, तो ये कह सकते हैं कि if you have a consultant तो आपको एक से दस पे जो जाना है तो आप सात से शुरू कर सकते हो if having a consultant with you.
Yeah exactly, yes.
आपको एक से सात तक जाने की journey you can just trust on the consultant.
So consultant, yes, consultant अपनी रिसर्च से, अपने एक्सपीरियंस से, दूसरा वो दूसरे डोमेन को जब वो सर्व करता है, as a digital marketing agency we are serving multiple clients, we are also seeing multiple case studies, we are also seeing उनके भी कॉम्पिटिटर एनालिसिस कर रहे हैं, उनका इंडस्ट्री रिसर्च कर रहे हैं, तो आपके लिए वो सब डेटा आपको, और ग्यारह साल का एक्सपीरियंस है, तो वो आपके लिए ये सब का एक निचोड़ जो है वो आपको एक से सात तक पहुंचा देगा और आप फिर आगे के स्टेप्स लेके you know you can win the battle.
या हम्म हम्म हाँ। हम्म हाँ। ऑलरेडी है। हम्म मिल जाएगा। हम्म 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 हाँ, you can grow your business. Yes yes, so very rightly put sir. Okay sir, तो इसी यू नो इसी एग्जांपल में आगे बढ़ते हुए I want to ask you कि तो वो जो एक से सात वाले जो स्टेप थे जो एक कंसल्टेंसी ने लिए, तो उसमें उन्होंने किया क्या?
So consultants या कंसल्टेंसी का सबसे कोर सर्विस जो होता है या कोर ऑफरिंग जो होता है वो होता है एडवाइस, आइडिया।
हम्म हाँ, आइडिया।
वो आपको आइडियाज़ देते हैं, आपको एडवाइस देते हैं ताकि आप एक कॉन्फिडेंट डिसीजन ले सके और आगे बढ़ सकें।
हम्म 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 हम्म
अब हो सकता है कि वो एज अ कंसल्टेंट वो आइडियाज़ के साथ उस आइडिया का एग्जीक्यूशन करने की भी सर्विस देते हो।
हम्म
कुछ कंसल्टेंट्स ऐसे होते हैं जो आइडियाज़ और एडवाइस ही देते हैं और एग्जीक्यूशन हो सकता है किसी थर्ड पार्टी से करवाते हैं या आपकी इन हाउस टीम से भी करवा सकते हैं।
हम्म हाँ, करवाते हो। हम्म
But you know ideas is what makes thing work.
Okay.
अगर आइडिया अच्छा होगा तभी वो सारा एग्जीक्यूशन अच्छा होगा।
हम्म हम्म ट्रू। हाँ,
कंसल्टेंट्स की सबसे बड़ी कोर ऑफरिंग जो है वो आइडिया है, एडवाइस है।
आइडिया। हाँ हाँ। हम्म
तो विदाउट आइडिया एग्जीक्यूशन होना भी फ़ायदा नहीं करेगा, और अच्छा एग्जीक्यूशन टीम है पर उसके पास अच्छे आइडियाज़ ही नहीं है तो वो भी काम नहीं करेगा।
हम्म हम्म हम्म
सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि it the engine. So lot of people address like હમણાં આપણા हैप्पी ट्रेड के अपने जो क्लाइंट है उन्होंने फ़ोन पे मुझे लगा you are a growth engine.
हम्म हम्म
So that's how people, you know when they call this thing to us it becomes so, you know that's what we are working for.
Hmm
That's the ultimate job satisfaction.
Hmm तो sir having work with you, मतलब मैं भी आपके साथ काम कर रहा हूँ इतने टाइम से, मतलब it's it's been like one and half year now, so I have seen you giving you know out of the box ideas and some ideas which were not so out of the box but you know बहुत ही रिलेटेबल आइडियाज़ थे। तो I want to talk more on that कि जैसे हम लोगों ने एक कैंपेन किया था for Gopishree ghee which was one of our clients, इसमें you yourself become the halwai.
yes हाँ यस
तो you know why did you feel that ये आइडिया जो है वो काम करेगा?
या सो एग्जैक्टली अब ये यही चीज़ है। आइडिया आपने बनाया माइंड में एक आइडिया, हमने उसमें ऑब्जेक्टिव क्या था वो समझा पहले, उसके पीछे का साइंस क्या था, what was the brand's requirement.
हम्म हम्म hmm हम्म
तो ब्रांड का रिक्वायरमेंट ये था कि जो उनका एक न्यू प्रोडक्ट रेंज था which was there you know पंद्रह के जी पैक जो उनका गोपीश्री का प्रीमियम घी था, जो मिठाई uh, बनाने वाले यानी मिठाई वाले जो थे उनको अट्रैक्ट करना था, that was their TG.
हम्म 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 हाँ।
तो अब उनको अट्रैक्ट करने के लिए ये आइडिया को अपन ने एग्जीक्यूट किया था।
ओके।
सो सो उसमें क्या कर सकते थे, you know showing अ हलवाई, मेरा हलवाई बनना was one of a thing, वो it was just a kick for for me, but we could have we we could take anyone, but उसमें हम उसको दिखाते हैं हलवाई की तरह।
हम्म या one of a thing या hmm हम्म हम्म
सो हमने उसको ऐसा मेकअप दिया, उसको ऐसा एक्चुअल में यू नो जलेबी बनाते हुए दिखाना था।
हाँ।
So that's the whole process, that was the idea. फिर उसका एग्जीक्यूशन तुमने किया।
हाँ। <laughs>
So that's so so we become you know idea plus execution की जोड़ी है अपनी।
एग्जीक्यूशन हाँ, सो आइडिया के बिना एग्जीक्यूशन कुछ नहीं कर सकता, एग्जीक्यूशन अकेला तो क्या ही करेगा।
यस, अगर अच्छा एग्जीक्यूशन नहीं होगा तो आइडिया भी, आइडिया सिर्फ लैपटॉप में रह जाएगा।
कुछ काम करने हाँ आइडिया हाँ true and and moving forward अभी बहुत ही मतलब जो रिसेंटली हम लोगों ने कल ही शूट किया आई गेस, एक यमराज वाला आइडिया लेके आए हम लोग for a brand which is our client Super Works.
हम्म, हाँ हाँ yes एग्जैक्टली।
तो why did you approve that idea, what was the thing कि आपको लगा कि हाँ यार ये वर्क कर जाएगा?
सो अब super works,
मतलब sorry to cut you off, we don't know if it it's gonna work और not, but या हाँ
या या it will work, it will work. Hanuman ji अपने लिए अपने सारे आइडियाज़ को हिट कर देते हैं।
या
सो मांगोगे वो मिलेगा।
हाँ हम्म
अब सुपर वर्क्स जो है वो एक टेक्नोलॉजी कंपनी है जो एच आर एम एस और पेरोल प्रोवाइड करती है।
हम्म हम्म
अब उनके लिए जो टारगेट ऑडियंस है वो एच आर है, और एच आर के जो एच आर मैनेजर्स हैं या बिजनेस ओनर्स हैं, सी एक्स ओज हैं, ये सब लोग हैं।
हम्म हम्म
अब ये लोग काफ़ी सीरियस लोग होते हैं, यू नो, ऐसे मतलब जब काम कर रहे होते हैं तब अपना they are out and in their personal world they might be funny and everything, but वो काम कर रहे हैं तब एकदम ही सब कुछ वेरी सीरियस सिस्टम प्रोसेसेस सब में लगे हुए हैं।
हम्म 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 हम्म
तो अब उनका अटेंशन ग्रैब करने के लिए कुछ हटके करना है।
हाँ
तो हमने उसकी जो स्क्रिप्ट अपन ने जो करी है वो ऐसी करी है कि भाई अगर आप you know super works use नहीं करते तो यमराज आपको ले जाएँगे। That's how you know people are going to watch it.
ले जाएँगे।
So idea was again TG को समझ के हम उस आइडिया को क्रिएट करते हैं, उसके पीछे दिमाग लगाते हैं और फिर उसको एग्जीक्यूट करते हैं।
हाँ। हम्म हम्म सर एक बोल्ड मूव भी थी हम लोगों ने जो पास्ट एक कैंपेन किया था जिसमें we were addressing very boldly कि सूरत में रहता मेहसाणा पटेलो।
यस,
सो ये मतलब हाउ आपको नहीं लगा कि ये idea you know it can go vice versa wrong भी जा सकता है।
यस, रॉन्ग भी जा सकता है। या या इसमें but I would appreciate the clients.
हम्म।
Client की ब्रीफिंग कितनी क्लियर है उसके ऊपर भी आपका यू नो आइडिया डिपेंड करता है।
हम्म।
So client was very clear कि हमारे जो टारगेट ऑडियंस है उसमें मेजर जो हमारे बायर्स हैं वो मेहसाणा पटेल कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं।
हम्म। हम्म।
अब मेहसाणा पटेलों को सिर्फ टारगेट करना है ऐसा मेटा में अलाउड नहीं है।
हम्म।
अब बट ये गलत नहीं है, as a business this is not wrong.
हम्म।
एक तरीके से एक सोसाइटी बनती है तो सोसाइटी अपने आप में नाम है, कम्युनिटी बेस्ड होती है।
हम्म।
सो, उस पर डिबेट करना अपने आप में सबके अपने अपने ओपिनियंस है, उसमें नहीं जाते।
हम्म।
What we did was a pure positive attempt कि हमको मेहसाणा पटेलों को अट्रैक्ट करना था और हमें बाकियों को डिस्ट्रैक्ट नहीं करना था, बट हमें मेहसाणा पटेलों को ज़्यादा अट्रैक्ट करना था, इसलिए हमने उनको बुला लिया।
हम्म। हाँ। नहीं करना ऑब्वियसली। हम्म।
सो दैट्स वाई इसे मांगोगे वो मिलेगा और मांगोगे तो ही मिलेगा।
हम्म।
तो वो आइडिया ऐसा था कि सूरत में रहता मेहसाणा पटेलों बोल के ही सीधा वीडियो स्टार्ट करते थे।
हम्म। ट्रू।
उसमें क्लाइंट के भी कॉन्ट्रीब्यूशन थे, क्लाइंट का भी उस पर अग्रीमेंट था, क्लाइंट के ग्राउंड ऑब्जर्वेशन भी थे।
हम्म।
जब हमने उसको टेस्ट किया, वैलिडेट किया एक दो डाल के, तो उससे उनको फीडबैक अच्छा मिला, तो उसको और ले गए नेक्स्ट लेवल पे, उस पर और एक सीरीज़ बनाई और अब लंबी सीरीज़ बना दी।
हम्म। हम्म।
और वहाँ पे ये हो रहा है कि उस सेक्टर में या उस एरिया में जितने भी बाकी रियल एस्टेट डेवलपर्स हैं वो सभी यही मेथड का कॉपी पेस्ट कर रहे हैं।
ज़्यादा हम्म। <laughs> हाँ, ट्रू, हिट हो गया।
तो अब वो आइडिया हिट हो गया, ऐसी बात है।
हाँ, ट्रू। और सर एक एक एग्जांपल है जो मुझे लेना है अलग, it it's another field, जैसे कि ये और client, one of our clients Bhagwan Mahavir international school, तो उसमें हम लोगों ने जो आइडियाज़ एग्जीक्यूट किए थे वो you know it were on all around development.
हम्म। हाँ। हाँ।
हालांकि हम लोग एडमिशन ही बेच रहे थे जिसमें education is must focus, but हम लोगों ने उसमें जो content क्रिएट किया था वो एजुकेशन बेस्ड भी था और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ बेस्ड भी था।
हाँ। yes, एब्सोल्युटली।
तो वाई डू यू फील कि यू नो हम लोगों को दोनों फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वेटेज देना चाहिए और क्यों हमने वैसा किया?
सो एक स्कूल है, again go back to the basics of business.
हम्म।
अगर एक स्कूल है तो उसकी जो वैल्यू क्रिएशन है वो क्या है?
हम्म।
तो अगर भगवान महावीर इंटरनेशनल स्कूल के रेफरेंस से हम बात करें तो वो एक एकेडमिक एजुकेशन तो दे ही रहे हैं, साथ में wholesome development is something which they are offering.
हम्म।
And अगर आप उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को वहाँ पे जाके देखते हैं तो they have got one of the best infrastructures when it comes to sports.
हम्म। हम्म।
तो चाहे क्रिकेट का ग्राउंड से लेके बास्केटबॉल कोर्ट से लेके टेबल टेनिस की फैसिलिटी ले लो, या बहुत सारी उनकी हॉर्स राइडिंग तक भी है उनके कैंपस के अंदर।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी फैसिलिटीज़ जो हैं वो एकेडमिक एजुकेशन जो है वो इम्पोर्टेंट है और वो मेजर स्कूल्स वो प्रोवाइड कर रही है और उसमें सभी लोग एक लेवल पे अच्छा ही प्रोवाइड कर रहे हैं।
हम्म। हाँ। हाँ, करेक्ट है, हाँ। हम्म।
बट आज एक पेरेंट जो है वो अपने बच्चे को किसी भी स्कूल में एडमिशन दिलाने जाती है, जाता है, तो वो ये सोचता है कि मेरे बच्चे को एजुकेशन के साथ साथ ओवरऑल डेवलपमेंट मिलना चाहिए।
ओवरऑल हम्म। ट्रू।
जब मेरे ज़माने में स्कूल में हम जाते थे तो हमारे लिए एकेडमिक एजुकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था और स्पोर्ट्स थोड़ा सा कम दिया जाता था।
हम्म। कम था।
And I regret for that. I I I I strongly feel कि मेरे आगे वाली जनरेशन है, मेरा बेटा है, मैं उसको स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा एक्टिव रखूँगा, बिकॉज स्पोर्ट्स वो सिखाता है जो एक एजुकेशन नहीं सिखा सकता।
hmm. हम्म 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 True.
एजुकेशन हमेशा जीतना सिखाता है, स्पोर्ट्स हमें हारना भी सिखाता है। And this was again, this emotion was shown in one of the ads by Puma और Nike. I, I, I'm not able to remember exactly the brand, but वो आइडिया इतना अच्छा था कि ब्रांड भूल गया मैं।
hmm हम्म <laughs> या
Virat Kohli was used in that ad और दिखाया गया कि विराट कोहली के सारे के सारे फेलियर्स और फिर इसमें वापस कम बैक।
हम्म
तो ये स्पोर्ट्स सिखाता है।
यस
हालांकि एजुकेशन में भी आप कम नंबर लाते हो, ज़्यादा लाते हो, अलग बात है, बट स्पोर्ट्स आपको हारना सिखाता है, which is very important in life. तो ये समझना ज़रूरी है।
हम्म
सो ये सब यू नो फिलोसॉफी भी होती है इसमें, साइकोलॉजी भी होती है, कंज्यूमर बिहेवियर्स होते हैं, ये सबको समझना और फिर उसके बेसिस पे आपके आइडियाज़ को क्रिएट करना।
हम्म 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 हम्म
TG at the end of the day आप किससे बात कर रहे हो?
हम्म
अगर मैं Partth Pandya से बात कर रहा हूँ, वो एक बंदा ऐसा है कि वो क्रिएटिव फील्ड से आता है, फिल्म इंडस्ट्री से आता है, गुजराती में अगर वो बात करना चाहता है, हालांकि अपन अभी हिंदी में कर रहे हैं, बट उस मैं अगर आपसे गुजराती में बात करूँगा एज ए गुजराती गुजराती आप अपन यू नो एकदम कोरिलेट हैं।
हम्म हम्म हम्म
अगर आप बंगाल में जाओगे तो you know I often meet a lot of Bengalis, तो मैं उनके साथ थोड़ा बहुत बंगाली में बात करता हूँ तो यू नो दे आर तुरंत मेरे साथ बॉन्डिंग क्रिएट हो जाता है।
हम्म हम्म
तो वैसा है, टीजी को समझो, सामने वाला कौन है उसको समझो।
सो अगेन लैंग्वेज पे थोड़ा और एम्फेसिस करते हैं और इसी हाँ एक आइडिया था अपना एफ एस से रिलेटेड जिसमें अपन ने सेम स्क्रिप्ट हिंदी में भी की है और इंग्लिश में भी की है।
इस पे आइडियाज जो अपन अप्लाई कर रहे थे। हाँ हाँ यस Yes
So what was it that hit you कि हमको सेम वीडियो इंग्लिश और uh, गुजराती दोनों में करना चाहिए, नॉट वी मतलब we excluded Hindi from that, हमने गुजराती और इंग्लिश में किया है।
यस गुजराती और इंग्लिश में किया था। यस यू आर राइट।
या सो वो वो क्यों, मतलब व्हाट did hit?
क्योंकि देखो, अ, अगर, अ, First Achiever Consultants is our client, उनके जो, अ, टीजी है वो है स्टडी अब्रॉड, अ, स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स।
हम्म हम्म हम्म
तो जो, जो स्टडी अब्रॉड जाने का जो सूरत का कोर ऑडियंस है वो गुजरातीज हैं, उनके बेटे या बेटी को जाना है अब्रॉड, और उनके बच्चे जो है वो जेन जी या जेन अल्फ़ा के भी अब आएंगे।
हम्म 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 हाँ।
तो ये जेन जीज जो हैं वो इंग्लिश अच्छा समझते हैं, तो उनको अट्रैक्ट करने के लिए इंग्लिश को अप्रोच में रखा, और जो पेरेंट्स हैं उनको अट्रैक्ट करने के लिए गुजराती को अप्रोच में रखा।
हम्म हम्म हम्म
तो ये आइडिया ऐसे किया और उसको, अ, इम्प्लीमेंट किया।
हम्म Yes.
It worked out really well.
Okay sir, so coming to अभी हिंदी पे बात की तो थोड़ा सा उस पर टच करते हैं। आई नो वो थोड़ा लगेगा कन्नड़ लोगों को, बट <laughs> ठीक है। सो बैंगलोर की एक ब्रांड थी टर्म्स, तो उसमें वी डिड एन आइडिया जो रजनीकांत बेस्ड था।
हाँ, हाँ। हाँ,
This is this is truly out of the box के यू नो पानी आ रहा है उसको स्टॉप कर दिया, फिर ऐसे हटा रहा है। सो ये तो पता नहीं एग्जीक्यूट भी कैसे हो गया, but the idea was so brilliant कि एग्जीक्यूट करने में भी मज़ा आया।
यस।
तो इस आइडिया के पीछे क्या साइंस था सर?
सो अभी टर्म्स जो ब्रांड है वो एंटी स्टेन, गारमेंट्स बनाता है, तो वो अपने आप में ही एक रजनीकांत वाली एबिलिटी होगी ना।
हम्म हम्म। <laughs>
यू नो, आप ऐसा कपड़ा बना दिया है आपने जिस पे आप कॉफ़ी का दाग नहीं लग रहा है, कोई भी चीज़ गिर रही हो उस पर स्टिक नहीं हो रही है, तो ये अपने आप में एक एस्पिरेशनल चीज़ है, फैंटेसी क्रिएट होने वाली चीज़ है।
हम्म। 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 हम्म।
Rajinikanth is about larger than life, तो ये प्रोडक्ट ही ऐसा है, तो इसको रिप्रेजेंट कैसे करें।
हाँ। हम्म।
सो दैट्स वाई रजनीकांत जी को अपन ने उनकी स्टाइल को और उनके पर्सनालिटी को अपन ने, उनके तरीकों को अपन ने लिया एंड यूज़ किया।
हम्म। और आपको हम्म। हम्म।
So conveying that message in a very relatable way to, अब हमने जो कंज्यूमर है उसके माइंड में एस्पिरेशन ऐसा कर दिया कि ये ये प्रोडक्ट ही ऐसा है।
hmm. ब्रांड रजनीकांत। हम्म। सर तो फिर ब्राइडल वेयर भी तो एक तरह से रजनीकांत है ना, तो फिर उसको ऐसी मतलब यू नो रास्ते पे चला देना या फिर वॉकवे में किसी को डांस करा देना, तो ये तो पूरा मतलब अब्रप्ट ही हो गया।
हाँ हाँ
तो what was the science behind this?
हाँ, इसका साइंस बहुत इंटरेस्टिंग है।
हाँ हाँ।
तो क्लाइंट ब्रीफिंग ये है कि हम नया सेल ला रहे हैं, जो अभी फेस्टिवल टाइम है तो उसमें सेल ला रहे हैं, और ये टाइम पे सेल बहुत सारी कंपनीज लेके आती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अमृत अपने क्लाइंट है, रिस्पेक्टेड क्लाइंट ऑफ आवर्स, उनके कंपटीशन में जो भी वो सेगमेंट के हैं सभी लोग सेल लाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो अब सब लोग सेल लाते हैं तो कोई अपने अपने सेल का नाम कुछ देता है, कुछ देता है, I will not name that, अपने अपने सेल का अलग अलग प्रेजेंटेशन करके वो सेल का नाम देते हैं।
हम्म। हम्म।
अब सालों से ये प्रथा चलती आ रही है, इस टाइम पे ही सेल आते हैं और हर ब्रांड लाती है।
हम्म। हम्म।
तो कैसे हम अपने कंज्यूमर्स में बाकी ब्रांड से अलग पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे एक जब इस सेल का नाम बनाना था, अभी क्या बात कर रहे हो, यू नो, ऐसा मतलब द कॉन्वर्जेशन विद द अपनी जो इंटरनल कॉन्वर्जेशन थी, you were there, you know, we all were there, तो अपन ने यही बोला था कि यार ऐसा कुछ करना चाहिए यार, जैसे लोग बोले यार गाना ही हो जाए यार, શું વાત કરે છે, दैट्स गुजराती में उसकी ज़्यादा वाइब आती है जब मैं बोलता हूँ तो, बट उसको हमने हिंदीकरण इसलिए किया कि लार्जर ऑडियंस हमें कैप्चर करनी थी, बिकॉज अमृत का target audience India and and global भी है।
हम्म। <laughs> हाँ। हम्म। <laughs> हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। वाइड या।
सो इसलिए શું વાત કરે છે को अपन ने क्या बात कर रहे हो सेल का नाम, पहले तो ये सेल का नाम बना क्या बात कर रहे हो, अब जब क्या बात कर रहे हो सेल का नाम बना है, इसके पीछे का ये था कि अमृत में ऐसे गारमेंट्स है या ऐसा कलेक्शन है जो देख के यू नो एक कंज्यूमर को फील होगा यार क्या बात है यार, क्या सेल है ऐसा।
हम्म। हाँ, क्या बात कर रहे हो। हम्म। क्या बात है। हम्म।
So that's the feeling that person would have, that TG would have.
हम्म।
तो अब क्या बात कर रहे हो सेल अगर आपको डालना है तो उसकी कम्युनिकेशन भी ऐसी होगी जिसको देख के लोग बोले यार ये क्या है, क्या बात कर रहे हो, ये क्या बात कर रहे हो।
हम्म। ऐसी हो। हम्म। हम्म, ये क्या बात कर दी। हाँ।
तो उसके लिए फिर एकदम मैंने बोला पागल हो जैसे आइडियाज़ लेके आओ, एंड उसमें से one of the ideas which came in my mind and you know all of you were first of all you know you feel कि ये कैसे होगा, बट कि अपन बोला यार ट्रैफिक सिग्नल पे अपन ब्राइडल वेयर के साथ इन्फ्लुएंसर को कर जाते हैं, and then we did it.
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। या या।
जब अपन कर रहे थे तभी कैसा धक धक हो रहा था, you know the way we were executing it with in such short frame of time with live traffic, and fortunately Hanuman ji की कृपा से none of You know not a single disturbance to any person you know was there.
हाँ। <laughs> हम्म। हाँ। Hmm. True.
एक अपनी जो आम जनता है उनको बिल्कुल भी हमने डिस्टर्ब नहीं किया, और साथ ही में ट्रैफिक पुलिस जो थी उनको भी बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं किया, उनके काम को भी कहीं पे भी डिस्टर्ब नहीं हुआ।
Hmm. Yeah.
And we were able to execute it. It's live now on Amrut's page, you can see.
Yeah, when the idea is good, things work out for you, things fall into places. क्योंकि वो आइडिया <laughs> नहीं सर, पर इसी आइडिया की वजह से why am I saying this, क्योंकि जब ये आइडिया बन रहा था तब तक ट्रैफिक सिग्नल वाला रूल नहीं था।
ऐसा नहीं है, बहुत सारे आइडियाज अपन ने किए जो अच्छे नहीं हुए, उसके बारे में बात नहीं करी अपन ने।
यू नो व्हेन ये आइडिया बन चुका and then things fall into place so good कि हम उसी चीज़ का फ़ायदा उठा के we could you know execute it.
हाँ, यस, ये लकीली, या so yes yes या traffic signal became a topic and luckily we did at that time only.
या हाँ।
हालांकि आइडिया उसके पहले से ही आ गया था।
हाँ। हाँ, आइडिया पहले से ही आ गया था, बट बिकॉज ऑफ वो रूल्स लोग फॉलो करने लगे, so kudos to people also कि लोगों ने वो रूल्स फॉलो किए, इसलिए हम वो आइडिया एग्जीक्यूट कर पाए, वरना अपने सूरत में तो जाते रहते थे तो तब तो it would have been impossible to do it.
हाँ, it would have not been possible. तो उसके लिए फिर हमें उनको रोकना पड़ता, तो उस हिसाब से एग्जीक्यूट होता।
हाँ, फिर रोकना पड़ा।
सब अपने अपने, सो हम अभी नेक्स्ट जो आइडियाज़ प्लान कर रहे हैं वो भी ऐसे ही हैं जिसमें हमारी बैकवर्ड बहुत सारी प्लानिंग होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने ट्रैफिक सिग्नल के लिए भी you know you share what all you did to get the final permission and everything.
hmm. अरे सर, बहुत जद्दोजहद करनी पड़ी थी। <laughs> बार बार पुलिस के वहाँ पे जाना, तीन चार बार वहाँ पे जाके उनके पास यू नो परमिशन ली अलग अलग जगह पे। All the policeman were really kind, मतलब दे वर आल्सो लाइक क्या बात कर रहे हो, ऐसा कुछ करने वाले हो?
हाँ हाँ, yes,
सो इट फेल्ट ग्रेट जब यू नो सामने से ऐसा रिएक्शन आता है कि क्या बात कर रहे हो, ऐसा बात करने वाले हो, नहीं नहीं यार ये कैसे करोगे तुम। They were also in a you know thinking कि ये कैसे होगा, बट देन हाँ पूरा डिटेल में दे वर लाइक क्या पूरा शॉर्ट ब्रेकडाउन बताओ कि कैसे करने वाले हैं, और उसमें द, you know द, uh, क्या बोल सकते हैं, द, द लिमिटेशन वॉज कि कहीं पर भी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हम लोग ट्रैफिक पुलिस या फिर ये जो नए रूल्स है उसको नेगेटिवली प्रमोट कर रहे हैं।
दे आस्क्ड अस पूरा डिटेल में। हाँ, यस।
So that was a big challenge. मतलब हम लोग दिमाग में तो वो थॉट आया ही नहीं था, बट जब ये पता चला तब we got thinking to that कि हाँ ये भी तो हो सकता है। सो देन मीडिया वर देयर, हाँ कि आप लोग ये कर रहे हो, इट वाज हाँ हाँ
और, और जब अपन शूट कर रहे थे तब मीडिया आ गए थे। हाँ, so we had to tell them कि सर ये बिल्कुल अलग चीज़ है, हम ट्रैफिक सिग्नल के बारे में कुछ भी ऐसा नहीं कर रहे हैं, वो पूरा अलग एजेंडा है।
नहीं कर रहे, हाँ।
There were news reporters there जो, आ, कुछ ऐसे भी थे जो एक्चुअल में ट्रैफिक पुलिस के साथ थे और उसको सपोर्ट कर रहे थे, कुछ ऐसे थे, ज़्यादा ऐसे थे जो उस प्रॉब्लम्स को हाईलाइट कर रहे थे।
हम्म, हाँ। हाँ। हाँ।
तो यहाँ से एक मैसेज मैं देना चाहता हूँ सूरत के ऑडियंस को, ट्रैफिक सिग्नल का जो पूरा कॉन्सेप्ट सूरत में अभी इम्प्लीमेंट हो रहा है, it is a high end, मतलब एक करोड़ प्लस की जनता है जो उसमें से लाखों लोग व्हीकल्स चलाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस इतने बड़े वॉल्यूम ऑफ, मतलब it's it's an industry, it's, it's it's a volume of people जिनको हैंडल और मैनेज करना है।
हम्म।
तो सूरत ट्रैफिक पुलिस इसके लिए बहुत मेहनत कर रही है, टेक्नोलॉजी ला रही है, बहुत सारे एफर्ट्स कर रही है, तो वी शुड सपोर्ट देम।
हम्म।
हो सकता है कि अभी थोड़ी सी इनकन्वीनियंस हो रही है, ऑनेस्टली मेरे, मेरे जो ट्रैवल टाइम है वो काफ़ी बढ़ गया है एंड, uh, दो मिनट के सिग्नल्स जो होते हैं वो काफ़ी टाइम लेते हैं, बट अभी अगर इस पर काम नहीं किया तो सोचो और जब ट्रैफिक और व्हीकल्स ऐड होंगे तब कमोशन कितना होगा, सेफ्टी के कितने प्रॉब्लम्स आएंगे, कोई भी व्यक्ति सर्कल को फॉलो नहीं करेगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सब चीज़ों के लिए we have to be patient and you know we have to be in the system.
हम्म।
And I think Surat traffic police will bring a very strong, uh, you know, इसमें इवोल्यूशन करके इसको इतना स्ट्रांग बना देगी कि अपन, uh, बहुत अच्छे से अपना रोड का कन्वेंस कर पाएंगे Surat.
हम्म। Yes, so, so taking this moment out of it, I, I want to thank, मतलब publicly I want to thank, uh, Mala sir and Tandel sir for giving us the permissions and we could shoot that.
hmm. Yes,
तो very big thank you to you sir, इसलिए हम लोग कर पाए.
yes, thank you, thank you so much sir.
So yeah, yeah, so sir talking more on this, uh, हम लोग जब आपके साथ बैठते हैं and we brainstorm ideas, तो आप 2018-19 में आपने जो एक मैकडोनल्ड्स के लिए शायद आइडिया एग्जीक्यूट किया था, if I am not wrong, तो उसके बारे में sir can you please tell us about it?
Hmm. Hmm, yes. हाँ, वो आइडिया बहुत इंटरेस्टिंग था।
Mm-hmm.
So, uh, so back in those days, uh, uh, सबसे पहला तो मेरे को मैकडोनल्ड्स, uh, कैसे कस्टमर मिला वो भी मैं शेयर करता, वो भी एक आइडिया है अपने आप में।
Yeah, yeah.
तो जो भी सेल्स करता है, जो भी सेल्स करता है उसको ये आइडिया लेना चाहिए। This was a pure sales idea.
Hmm.
तो मैं मुंबई में एक मैकडोनल्ड्स के आउटलेट पे खाना खाने गया था। I was just grabbing some burger and everything.
Hmm.
तो मेरे को हुआ यार ये मेरे को मैकडोनल्ड्स के लिए कुछ करना है, we were into advertising and everything.
Hmm.
तो मैंने वहाँ पे मैनेजर था उसको जाके बोला कि मेरे को मार्केटिंग जो देखते हैं मैकडोनल्ड्स की उससे कनेक्ट करवाइए।
Hmm.
सो इमेजिन एक रैंडम आउटलेट पे आप जाके सीधे ऐसे बोल रहे हो एक बड़े एग्लोमेरेट के मार्केटिंग इंचार्ज को मिलना है, and he just gave me the number.
Hmm. Hmm. <laughs> Just like that.
So मांगोगे वो मिलेगा, as, as I said.
हाँ. <laughs>
So I got the number, I called that, uh, person, uh, Pankaj sir है, I hope if he'll see the video, Pankaj Deshprabhu ji है, तो उनका नंबर मुझे मिला, मैंने उनसे बात की एंड, uh, ही सेड कि I am coming to Surat in few days, तब मिलते हैं।
Hmm. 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 Hmm.
तब उनका वी आर में मैकडोनल्ड्स के लिए कुछ तो भी था, आई डोंट एग्जैक्टली रिमेंबर क्या था agenda, but he was here in Surat.
Hmm. हाँ.
हम मिले, फिर हमारा बातचीत हुई and then we started giving services to them. So we were directly serving to McDonald's and Hardcastle Restaurants Private Limited, जो साउथ वेस्ट इंडिया की फ्रेंचाइजी है।
Hmm. Hmm. हाँ.
तो सो ये हुआ था और उसी के साथ फिर हमारा लंबा लॉन्ग रन रिलेशनशिप हुआ उनके साथ and he gave us a lot of orders.
हम्म. हम्म.
तो उसमें से एक कैंपेन हमने उनको पिच किया था। सो वी हैड दिस नवरात्रि के दौरान हम नवली नवरात्रि करके एक, अ, कैंपेन होता था, अ, in one of our past ventures, जिसमें सोसाइटी में एक्टिवेशंस होते थे।
हाँ. हम्म.
अब वहाँ पे हमने so McDonald's had this brief कि जिसमें, अ, you know they wanted to promote कि उनका वेज किचन और नॉन वेज किचन अलग है।
हम्म.
तो उसमें हमने ब्रेनस्टॉर्म किया और फिर हमने बोला कि सर कुछ ऐसा करते हैं कि आपकी प्रोडक्ट भी वहाँ पे इंटीग्रेट हो जाए।
हम्म.
So they had given us vouchers as well and, uh, उसके साथ साथ, uh, उनकी प्रोडक्ट को इंटीग्रेट करना था।
हम्म.
अब उनका ऐसा था कि पलक मुझे वहाँ पे फोकस्ड अटेंशन कैसे मिल सकता है। So that's how we both discuss and eventually came out to an idea जिसमें हमने बताया कि हम पांच बर्गर्स हॉट गर्मा गर्म मंगवाएंगे एग्जैक्ट नवरात्रि के मतलब बीच में जो ब्रेक होता है around nine thirty nine forty five P M पे, वो पांच बर्गर्स उनकी मैकडोनल्ड्स की नियरेस्ट लोकेशन से आ जाते थे और वो पांच बर्गर्स पांच बच्चों को दिए जाते थे और जो सबसे पहले बर्गर खा लेता था उसको we used to give a gift और उसका कंटेंट क्रिएट होता था।
hmm. हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
फिर उस कंटेंट को हम लोग पब्लिश करते थे।
हम्म। ओके।
तो उस टाइम पे इंस्टाग्राम से ज़्यादा फेसबुक चलता था, बट अगर आज के टाइम पे अगर वैसा हमने वो रिलीज़ करेंगे तो उसको वैसी व्यूअरशिप मिलेगी, क्योंकि वो थोड़ा सा क्रिंज था वैसे, बट ठीक है, it's completely fine, but that idea was good, people really liked it and appreciated.
फेसबुक चलता था। हम्म। <laughs> hmm. Worked out.
तो so that's that's how it is.
hmm. हाँ सर, इससे पहले हम लोग काफ़ी गिव अवे आइडियाज़ और यू नो फूड मीटअप्स ये सब भी कर चुके हैं।
हाँ, यस, सो
तो ये मतलब आई गेस पहले कोई नहीं करता था। I think you know you guys started it, मतलब ये पहले होता ही नहीं था, सुना ही नहीं था।
या
सो यू गाइस स्टार्टेड और अभी ये काफ़ी कंटिन्यू हो चुका है।
so I I remember back in two thousand fourteen fifteen जब Facebook and you know things were getting popular, तो तब हमने सूरत में uh, शुरुआत करी थी इस चीज़ की, जिसमें हम गिव अवे कॉन्टेस्ट करते थे सोशल मीडिया के माध्यम से।
तो इसके पीछे हम्म। हम्म। हाँ।
बाकी give away contest physical world में होते थे, लकी ड्रॉ, लॉटरी, हाउसी, तंबोला एंड ये सब।
होता था। हम्म। हम्म।
सो उसको सोशल मीडिया के माध्यम से लाना was something which we did for Valentine Multiplex.
हम्म।
तो ऐसा होता था कि एवरी वेडनेसडे और Thursday we used to put put contest, जिसमें जो भी आंसर्स देते थे उनको हम मूवी टिकट्स दिखाते थे।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा हमने ऑब्जर्व किया था, जैसे फॉर एग्जांपल अगर शेड्यूल है ग्यारह बजे का और किसी एक दिन हमने वो ग्यारह बजे की जगह पे बारह बजे डालने पे, मतलब sometimes you know it took time for approvals, तो ग्यारह से बारह तक में मैसेजेस आने लगते थे कि यार आज का कॉन्टेस्ट कब आएगा।
हम्म। hmm. time. हम्म। हम्म।
So that's how people were engaged to it.
hmm. हम्म।
अब यही क्विज कॉन्टेस्ट, फिर उसमें वही था जो एक रेसिपी क्रिएट किया था कि भाई जो भी व्यक्ति लाइक करेगा, कमेंट करेगा, शेयर करेगा, फॉलो करेगा, ये सब करेगा तो उसको मिलेगा।
हम्म। हाँ।
अब ये चीज़ इतनी ज़्यादा यूज़ हो रही है एवरीवेयर एंड uh, सूरत में भी हो रही है ना, everywhere in in India also lot of people are using it.
हम्म।
So ये बहुत अच्छा एक टेक्निक है, आइडिया है, जिसको आप अपने बिजनेस में यूज़ कर सकते हैं अगर आप एक कंज्यूमर फेसिंग ब्रांड है तो।
हम्म। सर एक आइडिया था जो you know it's one of my personal favourite, maybe it's not related to our field, लेकिन आप कोविड में कुछ यू नो घर पे यू गाइस तंबोला खिलाते थे, तो वो कहाँ से आया था वो आइडिया?
हम्म। तंबोला, हाँ, यस, आई आई वो idea, yes exactly. So Covid के टाइम पे we were sitting idle as India, और as, as not as an India but as certain sectors were not working, but luckily digital marketing बोलो या टेक्नोलॉजी बिजनेसेस बोलो, they had their business were such they कि उनकी डिमांड बढ़ गई।
world. hmm. hmm. हम्म।
आई आई रिमेंबर मैं हम लोग सोलह सोलह घंटे काम करते थे उस टाइम पे, तो तभी हमें रियलाइज़ हुआ था कि आता तो बहुत कुछ है पर बहुत क्या आता है।
हम्म। हम्म। <laughs>
सो ये चीज़ पे हमने काम किया था। तो उस दौरान जब हम लोग रात को you know me and Surabhi used to discuss कि क्या करे, you नो क्या क्या हो सकता है, क्या नहीं क्या हो सकता है, तो हम देखते थे यार अपने फैमिली में, आसपास फ्रेंड सर्कल में काफ़ी लोग मायूस है, काफ़ी टेंशन में है, आगे क्या होगा, प्रिडिक्टेबिलिटी नहीं थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आई जस्ट हमने ये 2018 में एक्चुअली ये बना लिया था technology.
Okay.
So we had made a technology जिसमें हम लोग ऑनलाइन तंबोला खिला सकते हैं।
हम्म।
And this tambola is not that typical जो मोबाइल ऐप्स आती है जिसमें ऑटोमेशन से आप कंप्यूटर के साथ तंबोला खेल रहे हो। No, I wanted online होना चाहिए बट फिजिकल भी होना चाहिए।
okay.
सो फिजिटल कॉन्सेप्ट था, फिजिटल तंबोला।
ओके। हम्म।
तो उसकी पूरी टेक्नोलॉजी हमने 2018 में जो बनाई थी वो मेरी टीम के साथ मैं बैठा ऑनलाइन, एक ऑनलाइन मीटिंग करी, मैंने बोला मेरे को अभी इसको ऐसे करना है, and we made certain improvisations and eventually उसको हमने 2020 में, तो 2018 में बनाई टेक्नोलॉजी जो उस टाइम पे उतनी नहीं चली थी पर वो 20 में चली और वो हमने एग्जीक्यूट की और हमने उसमें uh, मतलब hundreds of people used to participate in live tambola.
हम्म। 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 हम्म।
Schedule time होता था, कभी हम लोग चार बजे रखते थे तो कभी हम लोग रात को नौ बजे रखते थे।
हम्म।
लॉट ऑफ कमेंट्स अभी भी वो हमारे पेज पे है, अभी भी देख सकते हैं लोग जाके, वो तंबोला हम खिलाते थे, कमेंट्स लोग करते थे, खेलते थे, सेल्फीज भेजते थे, पूरी फैमिली टीवी पे लगा के देखते थे लोग।
हम्म। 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 हम्म।
You know we we feel हमने कुछ अच्छी हैप्पीनेस स्प्रेड करी थी उस टाइम पे और वो सब देख के we also got approached by and we got their order also Adani Wilmar. So we we Adani में से हमको अप्रोच uh, आया कि हमारे एच आर मेंबर्स के लिए करिए, तो they have H R team members in two fifty, hundred, two fifty, three hundred की एक एक उनकी यूनिट्स है ऐसी, या even more than that, but this many people used to participate.
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
तो वो अपने फैमिली के साथ बैठ के हम लोग उनके uh, सिर्फ एक्सक्लूसिवली उनके लिए ये तंबोला खिलाया था। तो ये टेक्नोलॉजी और इसका डिजिटलाइजेशन जो है वो पूरा हमने किया और उसके आइडिया पे हमने काम किया।
नाइस।
तो इस तरह से आइडिया का ही गेम है, you know these are ideas, और फिर उसको एग्जीक्यूट करने की भी क्षमता रखना ये बहुत ज़रूरी होता है।
हाँ। हाँ, ऑब्वियसली। हम्म। सर, तो इन्फ्लुएंसर्स के साथ जो फूड मीटअप होती है, तो वो आइडिया कहाँ से आया था? What was the science behind it?
So this was also one of our initiatives, pioneers हम ये फूडीज मीट कराने के लिए सूरत में।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हमने यू नो जोमेटो पे है ना पहले लीडर बोर्ड हुआ करता था, when you rate and review a certain restaurant तो उसके आपको पॉइंट्स मिलते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि अब वो फीचर दे हैव डिसेबल्ड और I don't, I am not much following it, पर उस टाइम पे मैं बहुत फॉलो करता था।
हम्म।
मैं जिस भी रेस्टोरेंट में जाता था मैं उसको रिव्यू देता था।
हम्म।
तो उसमें आई यूज टू गेट, मतलब मेरा जो रैंक था सूरत में, आई वॉज एट टॉप।
हम्म।
तो मुझे फिर जोमेटो पे से देख के कोई भी नया रेस्टोरेंट जो बाहर से आता था वो अप्रोच करता था।
हम्म।
और इसके अलावा उस टाइम पे रेस्टोरेंट की marketing we used to do a lot.
ओके।
अभी हम उस नीश में ज़्यादा काम नहीं करते हैं, बट तब हमने बहुत सारा किया हुआ है।
हम्म।
So I I have certain videos and ideas which I am going to share in the next videos for restaurant owners.
hmm.
तो हमने फूडीज मीट करके, you know, we started an initiative called Food Surat.
हम्म।
फूड सूरत में हम सारे अच्छे फूड ब्लॉगर्स या फूड से रिलेटेड बोलने वाले लोग जो हैं या वीडियो बनाने वाले लोग जो हैं उनको बुलाते थे एक जगह पे और देन उस नए रेस्टोरेंट को रिव्यू करते थे एंड फिर उस पर कंटेंट क्रिएट करके उसको पब्लिश करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस तरह के बहुत सारे वीडियोज़ हमारे उस टाइम के हैं।
हम्म।
तो ये फूडीज़ मीट का कॉन्सेप्ट था।
हम्म।
सो, अब अब कई सारे रेस्टोरेंट्स को आप देखते हो बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स को बुलाते हैं वो करते हैं।
या हाँ, अभी हम्म।
तो सो दिस वाज इसकी शुरुआत कहीं ना कहीं हमने करी थी with some few good people जो अभी कर रहे हैं उनके साथ मिलके कोलैबोरेट करके।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। सर शुरुआत की बात करें तो हमारे सबसे मतलब one of the you know बहुत पहले इनिशियल क्लाइंट्स एफ स्टूडियो, उनके लिए भी हमने काफ़ी कुछ यूनिक आइडियाज़ किए थे।
यस यस
तो can you tell something about that?
definitely. So सबसे पहले एफ स्टूडियो के बारे में कहना चाहूँगा कि आज Monkey Ads, सुरभि और पलक जो भी कुछ है उसमें एफ स्टूडियो का बहुत बड़ा हाथ है।
हम्म।
F studio, Valentine multiplex, Nishant sir, Yogesh भाई, हर्ष भाई, all of them, I am really grateful to them.
हम्म।
उन्होंने उनकी वजह से हमने बहुत सारा कुछ सीखा है, बहुत सारा काम हमको मिला है उनकी वजह से।
हम्म।
मुझे uh, मतलब he is one of those kind of, Nishant sir specially वो ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने जो बोलते नहीं हैं कि मैं आपको इनसे कनेक्ट कराऊंगा, वो करा देते हैं।
हम्म। हम्म। करा देते।
मैं मैंने in my years, ten plus years of meeting people, hundreds and thousands of meetings करी है मैंने।
hmm.
और नेगोशिएशन जब करते हैं लोग तब ऐसा बोलते हैं कि आप हमारा काम इतने में कर दो या इतने में हमारा काम फ्री में कर दो तक भी बोला है लोगों ने, आपको मैं पांच लोगों से कनेक्ट कराऊंगा।
हम्म। हम्म।
And this this person Nishant sir was like, वो कुछ भी ऐसा नहीं, वो उनका जो काम था, उनका जो बात थी वो उन्होंने करी और बाद में उन्होंने पीछे से कई लोगों को मुझे कनेक्ट कराया है, रेफ़र किया है, वो मुझे पता भी नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
And how can he do this, मतलब so inspiring, it's it's so such a such a humble thing to do.
हम्म। yes.
अगर मैं इसका कुछ भी कर पाऊँ थोड़ा सा तो मेरे मेरे लिए बहुत बड़े सौभाग्य की बात होगी।
हम्म।
ऐसा ऐसे एक और व्यक्ति गौरव नारंग जी है कॉफ़ी कल्चर के, उन्होंने भी ऐसा कई लोगों के साथ मतलब मुझे कनेक्ट करा दिया, मेरा नंबर दे दिया एंड you know एक दो ट्रांजैक्शन मेरे उनके साथ हो जाए, उसके बाद मुझे पता चलता था कि अच्छा ये तो गौरव सर ने उनको कनेक्ट कराया था।
हम्म। <laughs> इनके थ्रू आए हुए हैं। हम्म।
तो ऐसे लोग हैं जिनकी वजह से हमने बहुत अच्छा ग्रोथ किया है, तो हमेशा मैं उनके लिए ग्रैटिट्यूड रखता हूँ।
हम्म। प्रोग्रेस किया। हम्म।
अब एफ स्टूडियो के कुछ आइडिया की बात करते हैं तो एक स्पेसिफिक आइडिया है जो सेल इम्पॉसिबल का अनवीलिंग किया था हमने।
हम्म।
So we had invited fifty plus influencers, तो एक साथ पचास इन्फ्लुएंसर्स को एक जगह पे आ, हमने बुलाया था और उसमें से around we we had seen thirty seven plus influencers ने टर्न आउट किया था और हमने एफ स्टूडियो का जो सेल था वो अनवील किया था और उससे एक बज़ क्रिएट किया था अक्रॉस द मार्केट.
hmm. ओ। हाँ। ओके। ओके। हम्म। ओके।
तो ये बहुत साल पहले ये कॉन्सेप्ट को किया था। अब इसको बहुत सारे अलग अलग तरीक़ों से, नए नए तरीक़ों से लोग यूज़ कर रहे हैं, बट उस टाइम पे हमने We we had done this an influencer meet.
hmm.
हालांकि uh, ऐसा आइडिया ऑलरेडी uh, कुछ लोगों ने यूज़ किया हुआ था, but we did it in a different way.
किए थे। हम्म।
हमने हमारा उसमें तड़का दिया था, मंकी का तड़का दिया था उसमें।
हम्म। हम्म।
That time our brand name was different, but the team was this only.
हाँ। hmm.
बहुत सारे आइडिया बिकॉज वी डिड, हमारे one of the longest run clients में से एक है एफ स्टूडियो।
हम्म।
उनके लिए एक और आइडिया हमने किया था जिसमें हमने आईडीटी के साथ कोलैबोरेशन किया था, Institute of Design and Technology.
हाँ।
तो एफ स्टूडियो फैशन फेस्ट, ये कॉन्सेप्ट था हमारा।
हम्म। हम्म।
अब ये कॉन्सेप्ट ऐसा था कि आईडीटी के पास फैशन डिज़ाइनिंग स्टूडेंट्स है, एफ स्टूडियो के पास फैब्रिक्स है, तो इन दोनों को जोड़ना था मुझे।
स्टूडेंट्स है, हाँ। हम्म। हाँ।
तो मैंने, हमने इनके लिए ऐसा कॉन्सेप्ट क्रिएट किया कि एफ स्टूडियो के फैब्रिक का यूज़ करके जो आईडीटी के स्टूडेंट्स हैं उनके बीच में एक कॉम्पिटिशन रन करेंगे और वो लोग उस फैब्रिक्स का यूज़ करके गारमेंट्स बनाएंगे और वो गारमेंट्स फिर ऑन सेल डिस्प्ले होंगे।
हाँ। ओ।
तो इसका पूरा साइकिल ऐसा था कि पहले, अ, अ, जो स्टूडेंट्स थे आईडीटी के जो इसमें कंपटीशन करना चाहते हैं वो रजिस्टर करेंगे, फिर उनको एक सर्टन टास्क दिया जाएगा जो फिर राउंड टू में ले जाएगा उनको, राउंड टू में फिर एक सर्टन टास्क दिया जाएगा, फिर वो राउंड थ्री में ले जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
राउंड टू और थ्री में, राउंड टू में हमने उनसे एक्सेसरीज बनवाई थी, उसमें से जो आगे गया उनसे फिर हमने फुल गारमेंट बनवाया और उनको हमने सर्टन, अ, फैब्रिक्स दे दी कि इसमें से आप सिलेक्ट करो और बनाओ।
ओके। हम्म।
फिर उसमें से जो गारमेंट्स बने उसमें फाइनल टेन ट्वेल्व पार्टिसिपेंट्स थे, उन्होंने वो गारमेंट्स पहने खुद या किसी अपने कलीग या पीयर से पहनवा के मॉडलिंग करवाई और फिर उससे रील्स क्रिएट करी।
हम्म। हाँ। ओ।
रील्स क्रिएट करके फिर उसका हमने कंपटीशन इवेंचुअली विनर में एक बड़ा वेटेज दिया जिसमें रील्स के व्यूज़ और लाइक्स को भी रखा। तो इस तरह से हमने इंटीग्रेट किया पूरा digital marketing को और इंस्टाग्राम को इसके एग्जीक्यूशन में।
हम्म। हम्म। ग्रेट सर, ग्रेट. मतलब this this is actually an idea कि यू नो जैसे बच्चा पैदा होता है तो नौ महीने लगते हैं, तो ये पूरा वैसे ही आइडिया था एकदम स्टार्टिंग से लेके शेयर तक का। जैसे हमने स्टार्टिंग में बात शेयर की बात की थी, तो ये यहाँ से एक आइडिया आया, शेयर तक कैसे पहुँचते हैं।
हम्म, यस
So this is an amalgamation of all the steps.
Yes, share button दबाना है।
Share the number, या
So that's all about ideas.
Okay, so
So it was nice talking with you Partth. I hope अपन ऐसे आइडियाज और बहुत सारे साथ में मिलके एग्जीक्यूट करेंगे।
why not sir, why not, या idea mans.
आपके सा-, आप भी तो एक आइडिया ही हो। <laughs> So you can share about your idea, you know, how things have gone from where it went to where.
<laughs> So yeah, so the idea of being a creative director was never there.
Hmm.
मतलब इंसेप्शन में वो आया when I started working, मतलब multiple things at a time. I, I, I came here as a brand manager, I was an actor, उसके बाद I was a copywriter, content writer, and then I became the brand manager.
Hmm.
तो उन सब चीज़ों को अमालगमेट जब किया तो एक आइडिया निकला <laughs> and that was the creative director.
हाँ. Yes.
So that's how I came into the picture as a creative director of MonkeyAdsAndStudios. So तब तक तो सब अलग-अलग ही था, जैसे इस आइडिया के बारे में हमने बात की आईडीटी वाले कि सब अलग-अलग था, उसको जोड़ दिया।
हाँ.
तो ये वही था कि अलग-अलग चीज़ें थी अलग-अलग जगह पे, जब उसको एक डायरेक्शन मिली तो वो एक Creative Director के रूप में बाहर आया।
Perfect.
So that was the thing.
Great.
So ठीक है सर, आइडिया मैन है साथ में तो करो मन की, मारो छलांग।
करो मन की। यस, मारो छलांग।
<laughs>